अस्सलाम वालेकुम। हाय दोस्तों, मैं हूँ sajida। आज हम ठंडा ठंडा टैंग बनाएंगे घर पे, जो कि बहुत ही आसानी से बन जाता है दोस्तों। गर्मियों के मौसम में इसे पीना बहुत ही अच्छा लगता है, सारे बच्चे खुशी से पीते हैं, बहुत ही इंजॉय करते हैं। तो क्यों ना हम घर पे ही बनाएं, मार्केट का एक्सपेंसिव टैंग लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। घर पे भी बहुत ही आसानी से झटपट से बन जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर मिक्सी का मैं छोटा वाला जार ले लेती हूँ। इसे मैंने अच्छे से क्लीन करके इसको सुखा लिया है। अब मैं यहाँ पर शुगर ऐड करूँगी। शुगर आप अपने हिसाब से ले लीजिए दोस्तों, जितनी क्वांटिटी में आप बनाना चाहते हो। अब इसके बाद मैं ग्लूकोज़ का पाउडर ऐड करूँगी। इसमें बहुत ही इजीली मिल जाता है ग्लूकोज़ पाउडर। तो इसको टैंगी बनाने के लिए हमें ऑरेंज फ्लेवर का ही इस्तेमाल करना है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से मिल जाएगा, ऑलरेडी ऑरेंज फ्लेवर में है ये।
तो अब मैं इसके बाद मैं नमक ऐड कर लूँगी वन पिंच। यहाँ पर मैंने नमक ऐड कर लिया है दोस्तों। अब मैं यहाँ पे ऑरेंज फूड कलर बना रही हूँ, तो फूड कलर ही ऐड करना है। तो अब मैं इसे मिक्सी में चला लेती हूँ कुछ सेकंड के लिए। तो ये देखिए दोस्तों, मिक्सी में मैंने चला लिया है। यहाँ पे जो मैंने कलर यूज़ किया था, इसमें एक बूंद पानी मिलाकर मैंने इसमें मिला के एक बार चला लिया है अच्छे से। तो देख लीजिए दोस्तों, कितने झटपट से रेडी हो गया है tang POWDER। घर का बना हुआ शुद्ध tang POWDER बना लिया है हमने। बहुत ही इजीली बना है ये, हमें बिल्कुल भी परेशानी नहीं हुई है। अब मैं इसमें एक बॉल में निकाल लेती हूँ दोस्तों। बॉल में अच्छे से निकाल के मैं आपको एक गिलास फटाफट चिल बना के दिखा देती हूँ। कितना शुद्ध है ये, बहुत ही इजीली बन गया है। अब इसे मैं साइड में रख दूंगी और फटाफट से आपको बना के बता दूंगी दोस्तों। ठंडा ठंडा चिल पीने का टैंग मज़ा ही कुछ और होता है। बच्चे जब कभी बाहर से आए, धूप से आए, स्कूल से आए या कहीं खेल कूद के आए, तो फटाफट से उन्हें ठंडा ठंडा टैंग बना के दे दीजिए दोस्तों, एकदम से एनर्जी आ जाएगी। हमने इसमें ग्लूकोज का पाउडर ऐड किया है दोस्तों, तो इंस्टेंटली क्विक एनर्जी आ जाएगी और जितनी भी थकान रहेगी सब दूर हो जाएगी। बच्चे एकदम से रिफ़्रेश हो जाएंगे, तरोताज़ा हो जाएंगे। इसमें कुछ क्यूब्स मिला लीजिए दोस्तों, क्यूब्स से बहुत ही मज़ा आता है कोई भी शरबत पीने के लिए।
तो इस तरह से आपका रेडी हो गया है टैंग बनाकर। तो ये मिक्सचर मैं साइड में रख दूँगी। तो जब पीने का मन हो ठंडा ठंडा से एक चम्मच निकाल लीजिए और फटाफट से चिल पानी में मिक्स करके पी लीजिए दोस्तों, इंस्टेंटली एनर्जी आ जाएगी, काफ़ी रिफ़्रेश रहेंगे। गर्मियों में तो बहुत ही ज़्यादा टैंग की ज़रूरत होती है दोस्तों, इतनी धूप होती है तो बहुत ही ज़्यादा टैंग की ज़रूरत पड़ जाती है। तो घर पे ही बना लीजिए, एक्सपेंसिव ख़रीदने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, घर का बना हुआ शुद्ध ही पीजिए दोस्तों और बच्चों को भी दीजिए। तो ठंडा ठंडा टैंग की रेसिपी आपको कैसी लगी है, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए दोस्तों, क्योंकि मैं इसी तरह से वीडियो लाती रहती हूँ।